तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th क्लास के नॉन हिंदी को पढ़ने वाले हैं और एक ही वीडियो में तीन चैप्टर मैं कंप्लीट करा देने वाली हूँ। इसके पहले वाले वीडियो तक मैं सेवन चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ। आज के इस वीडियो में एट नाइन टेन यानी कि आठवां नौवां दसवां टोटल तीन चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं। सोचिए एक ही वीडियो में, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन तीन चैप्टर एक साथ कंप्लीट हो जाएगा और आप लोगों का समय बचेगा। ये मुझे अचानक ख्याल आया कि क्यों ना फटाफट आप लोगों को तुरंत चैप्टर कंप्लीट किया जाए, क्योंकि अब आप लोगों का एग्ज़ाम भी नज़दीक आ रहा है और मैं यही सोच रही थी कि एक ही वीडियो में तीन चार इसी तरह करके चैप्टर कंप्लीट करा दूं। आज के इस वीडियो में तो दस चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, टोटल दस वीडियो मतलब दस चैप्टर तक आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। अब इसका जो अगला वीडियो आएगा उसमें हम लोग चार चैप्टर कंप्लीट करेंगे, चौदह फिर चार अट्ठारह हो जाएगा, फिर चार। सोचिए इस तरह चार चार करके मैं एक ही वीडियो में चार चैप्टर कंप्लीट करा दूंगी और बहुत जल्द आप लोगों के तीन चार वीडियो में ही टोटल बुक ही कंप्लीट हो जाएगा। तो सोचिए कितना इंपॉर्टेंट वीडियो है। आज का भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके अगले आने वाले जितने भी वीडियो हैं वो सभी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर एक चैप्टर का एनालिसिस बहुत ही बेहतरीन ढंग से करेंगे। और हालांकि इसके पिछले वाले सेशन में मैं आप लोगों को अलग-अलग चैप्टर पढ़ाई हूँ। चैप्टर नंबर एट का वीडियो अलग है, नाइन का वीडियो अलग है, टेन का वीडियो अलग है। हर एक चैप्टर को एकदम डीपली समझाई हूँ। तो अगर आप लोग हर एक चैप्टर को डीपली, एकदम डीपली विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो हर एक चैप्टर का अलग वीडियो अवेलेबल है, आप लोग सर्च करके यूट्यूब पर पढ़ सकते हैं। मान लीजिए चैप्टर नंबर एट पढ़ना है अलग से आप लोग को सेपरेट एकदम विस्तार से, तो सर्च करेंगे यूट्यूब पर class tenth Urdu chapter, class tenth Urdu मैं बोल रही हूँ, class tenth non Hindi, non Hindi है ना है ये कक्षा दस और अहिंदी, अहिंदी को नॉन हिंदी कहा जाता है। जो स्टूडेंट उर्दू सब्जेक्ट लिए रहे 10th क्लास में, उन सभी मतलब उर्दू वाले स्टूडेंट का हिंदी जो होता है ना उसको कहा जाता है अहिंदी, ठीक है। तो आप लोग अगर यूट्यूब पर सर्च करेंगे class tenth non Hindi chapter eight by Muskaan ma'am, तो आप लोगों को चैप्टर एट मिल जाएगा। उसी तरह chapter nine by Muskaan ma'am, हर एक चैप्टर को मैं अलग-अलग वीडियो में एकदम विस्तार से पढ़ाई हूँ। तो अगर आप लोग विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग यूट्यूब पर सर्च करके एकदम विस्तार से पढ़ लीजिए। लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग थोड़ा फास्ट करेंगे, उतना विस्तार से नहीं, लेकिन हाँ हर एक एक टॉपिक को मैं कवर करा दूंगी, एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा जो कि आप लोगों के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हर एक पॉइंट को बहुत ही बेहतरीन ढंग से समझेंगे और थोड़ा फास्ट समझेंगे, ठीक है। इसी वजह से मैं आप लोगों को एक ही वीडियो में तीन चार चैप्टर कंप्लीट करा रही हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को फटाफट और समझ लेते हैं। मैं लिख भी दी हूँ क्लास टेंथ अहिंदी यानी कि नॉन हिंदी है, यानी कि जो स्टूडेंट टेंथ क्लास में उर्दू सब्जेक्ट के को लिए हैं उनका ये हिंदी है। आठवां चैप्टर है, क्योंकि सातवां चैप्टर तो मैं आप लोग ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। आठवें चैप्टर से स्टार्ट करते हैं। आठवें चैप्टर का नाम क्या है? Bachche ki dua, जो कि एक कविता है। वैसे देखा जाए तो ये चैप्टर एक प्रार्थना है। प्रार्थना को उर्दू में कहा जाता है दुआ, इंग्लिश में प्रेयर कहते हैं। आप लोग स्कूल वगैरह में तो प्रेयर किए होंगे, प्रार्थना। तो उसी तरह की एक तरह से ये प्रार्थना है, यानी कि दुआ कह सकते हैं। और नाम ही है, टाइटल क्या दिया दी, क्या दे दिया गया है? Bachche ki dua, यानी कि ये एक ऐसी दुआ है, ऐसी प्रार्थना है जो बच्चे कर रहे हैं। लेकिन अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं कि ये बच्चे की दुआ है तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। ये बच्चे की दुआ दुआ नहीं है। मतलब इस चैप्टर के ज़रिए, इस दुआ के ज़रिए ये बताने की कोशिश की गई है। इस चैप्टर के जो राइटर है ना, लेखक मोहम्मद इकबाल, इस दुआ के ज़रिए लोगों को ये बताने की कोशिश की है कि किस तरह खुदा से, ऊपर वाले से किस तरह से दुआ मांगी जाती है। अगर किसी इंसान को या फिर किसी भी बच्चे हो, बूढ़े हो या फिर नौजवान, जो भी, मतलब ये चैप्टर हर किसी के लिए, सिर्फ बच्चे के लिए नहीं, बच्चे, बूढ़े, नौजवान सभी के लिए है, ठीक है। और इस चैप्टर के ज़रिए यही पता चलता है कि हमें खुदा से किस तरह से दुआ मांगनी चाहिए और दुआ में क्या-क्या मांगनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए फटाफट इस, ये जो दुआ है इसके प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं अर्थ समझा देती हूँ, क्योंकि इसी से क्वेश्चन पूछा जाता है। ये जो दुआ है ना, इसमें से कोई भी दो लाइन नहीं तो चार लाइन उठा कर दे देगा और क्वेश्चन में पूछेगा कि इसका भावार्थ लिखे, यानी कि जो भी दो लाइन उठा कर दिया रहता है उसका अर्थ लिखना रहता है, भावार्थ लिखना रहता है। उर्दू में कहा जाता है तशरीह, ठीक है ना। तो चलिए मैं पढ़कर इस सभी लाइन का अर्थ समझा देती हूँ, ताकि आप लोगों के एग्जाम में कहीं से भी दो लाइन उठाकर पूछे, आप लोग उसका सही अर्थ यानी कि भावार्थ लिख पाए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। राइटर तो समझ ही गए, मोहम्मद इकबाल है। Bachche ki dua नाम के इस चैप्टर के राइटर कौन है? मोहम्मद इकबाल। मैं पढ़कर और समझा देती हूँ आप लोगों को। देखिए, ये एक प्रार्थना गीत है। इसमें दर्दमंद और वंचित की हिफाजत का संकल्प है। इसमें दर्दमंद और वंचितों की हिफाजत की संकल्प ली गई है तथा खुद को बुराई से बचाकर नेक राह पर चलने की दुआ मांगी गई है। चलिए मैं पढ़कर समझाती हूँ। लिखा गया है कि लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ज़िंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। हो सक मतलब मुझे लगता है, हो सकता है कि आप लोग इस दुआ को पढ़े भी हों और सुने भी हो, क्योंकि बहुत ही फेमस ये दुआ है, बहुत ही मशहूर और मकबूल। मतलब मदरसे वगैरह में भी जब हम लोग पढ़ने के लिए जाते थे ना, तो स्टार्टिंग में ना, मतलब जैसे कि प्रार्थना स्कूल में करवाई जाती है, उसी तरह जब हम लोग मदरसा में छोटे थे बच्चे तो पढ़ने के लिए जाते थे तो यही दुआ पढ़वाई जाती थी स्टार्टिंग में, ठीक है। तो I hope आप लोग सुने भी होंगे, लेकिन आज आप लोग इसका अर्थ समझेंगे कि इस प्रार्थना, इस दुआ का अर्थ आखिर क्या है। तो लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। लब का मतलब होता है होठ, यानी कि मेरी जो तमन्ना है वो दुआ बनकर मेरे लब यानी कि होंठ पर आती है। ज़िंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। यहाँ पर बच्चे दुआ कर रहे हैं खुदा से कि ए खुदा, मेरी जो तमन्ना है दुआ बनकर मेरे होंठों पर आती है और तुझसे यही दुआ मांगती है कि ए खुदा, तू मेरी ज़िंदगी को शम्मा की सूरत कर दे, यानी कि चिराग की तरह रोशन कर दे। देखिए कितना अच्छा, मतलब कितना वाकई में कितने अच्छे तरीके से लिखे हैं ना मोहम्मद इकबाल। और यही होता है दुआ मांगने का सही तरीका, ठीक है।
वाकई में लिखा गया और इसी वजह से ये काफ़ी मशहूर दुआ है। आगे बढ़ते हैं। दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। यहाँ पर बोल रहे हैं बच्चे कि या खुदा, मैं अपनी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा पढ़ूँ लिखूँ, इतना ज़्यादा ज्ञान को अर्जित करूँ कि मेरे दम से दुनिया का जो अंधेरा है वो दूर हो जाए और हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए और मैं जहाँ जाऊँ हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। मतलब मैं बहुत ही ज्ञानी व्यक्ति बनूँ, मेरे अंदर नॉलेज हो, मेरे अंदर शिक्षा आए, मैं शिक्षा को ग्रहण करूँ और मैं एक बहुत ही मतलब ज्ञानी व्यक्ति बनूँ, जिसकी वजह से इस दुनिया के जितने भी अंधेरे हैं ना वो दूर हो जाए और यहाँ तक कि जो अज्ञानी व्यक्ति है, जो अशिक्षित लोग हैं, उसको भी मैं शिक्षित कर सकूँ। ठीक है, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। वो मेरे दम से यूँ ही मेरे वतन की ज़ीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की ज़ीनत। वाकई में लिखे हैं मतलब मोहम्मद इकबाल। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जिस तरह फूल से चमन की ज़ीनत बढ़ती है, फूल के कारण जिस तरह चमन की ज़ीनत यानी कि चमन की शोभा, चमन मतलब आप यूँ कह सकते हैं फुलवारी, जिस तरह चमन की शोभा फूलों के कारण बढ़ती है, फूल रहने पर ही फुलवारी यानी कि चमन की ज़ीनत यानी कि शोभा बढ़ती है, बिल्कुल उसी तरह या खुदा मैं इतना ज़्यादा अपने ज़िंदगी में पढ़ाई लिखाई करूँ, इतना ज़्यादा मैं ज्ञान को अर्जित करूँ, इतना ज़्यादा मैं ज्ञानी बनूँ, सर्वश्रेष्ठ ज्ञानी बनूँ कि मेरे वजह से मेरे वतन की ज़ीनत बढ़े, यानी कि मेरे वजह से मेरे मुल्क, मेरे देश की शोभा बढ़े। ठीक है, ज़िंदगी हो मेरी परवाने की सूरत यारब, इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत यारब। बोला जा रहा है कि ज़िंदगी हो मेरी परवाने की सूरत यारब, यानी कि या खुदा मेरी ज़िंदगी परोपकार हो जाए, इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत यारब, और मुझको इल्म की शम्मा से मोहब्बत हो जाए, यानी कि मैं हमेशा इल्म में, इल्म को जिन ज़िंदगी हो मेरी परवाने की सूरत यारब, इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत यारब। बोला जा रहा है कि ज़िंदगी हो मेरे परवाने की सूरत यारब, यानी कि मेरी ज़िंदगी जो है ना परवान की सूरत हो जाए, मेरी ज़िंदगी परोपकार हो जाए। इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत यारब, मुझे इल्म से मोहब्बत हो जाए, मैं बहुत अपनी ज़िंदगी में पढ़ूँ लिखूँ, ज्ञान को अर्जित करूँ, शिक्षित बनूँ और मेरी ज़िंदगी परवान की सूरत हो जाए। मैं ज़िंदगी में जो बूढ़े गरीब लोग हैं उनकी बहुत ज़्यादा मदद करूँ। हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना, यानी कि हो मेरा यही काम हो ज़िंदगी में कि मैं गरीबों की हिमायत करूँ, यानी कि गरीबों की भलाई करूँ और दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से मोहब्बत करूँ। यानी कि मेरा काम यही हो कि मैं जितने भी दर्दमंद लोग हैं, ज़ईफ़ बूढ़े लोग हैं, गरीब लोग हैं, उनसे मोहब्बत करूँ। मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, ऐ मेरे अल्लाह मुझको बुराई से बचाना, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको, यानी कि जो नेक राह हो ना या खुदा मुझे उसी राह पर चलाना, मैं कभी भी नेक रास्ते से भटकूँ नहीं, कोई गलत रास्ता ना चुन लूँ, मैं हमेशा नेक रास्ते पर चलूँ, या खुदा जो नेक राह हो उस राह पे चलाना मुझको, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको। मैं हमेशा बुराई से बचे रहूँ, कभी भी कोई गलत कदम ना उठाऊँ, कभी भी कोई गलत रास्ता ना चुनूँ। तो ये हो गया चैप्टर नंबर एट कंप्लीट, बस हो गया कंप्लीट। अब आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर नाइन की तरफ। चैप्टर नंबर नाइन का नाम क्या है? Ashok ka shastra tyag। अशोक आप लोग जानते ही होंगे, अशोक सम्राट अशोक, राजा अशोक आप बोल सकते हैं, जिस जिन्होंने अभी अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी भी युद्ध में हार नहीं मानी और अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी के सामने सिर नहीं झुकाए। लेकिन ऐसा क्या हुआ अशोक के साथ कि उन्हें उन्हें अपने शस्त्र को त्याग कर देना पड़ा, यानी कि वो हमेशा के लिए अपने हथियार को त्याग कर दिए, युद्ध करना छोड़ दिए। ऐसा क्या हो गया अशोक के साथ, यही आप लोगों को इस चैप्टर में पढ़ना है। देखिए अशोक जो थे ना, सम्राट अशोक, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, ज़िंदगी में कभी भी किसी युद्ध में ये हार नहीं माने थे, पराजित नहीं हुए थे और आप यूँ कह सकते हैं किसी के सामने सिर नहीं झुकाए थे। और अशोक, सम्राट अशोक थे जो कि अब स्टार्टिंग से मैं आप लोग को कहानी बता रही हूँ, याद रखिएगा ये एक एकांकी है। मतलब अशोक की ज़िंदगी में बहुत सी घटनाएं घटी थी और इनकी बहुत सी कहानी आप लोग सुने भी होंगे, लेकिन यहाँ पर इनकी सिर्फ एक घटना आप यूँ कह सकते हैं, कहानी कैसे इन्होंने शस्त्र त्याग कर दिया, हथियार को त्याग कर दिया, ये बताई गई है। तो समझिए कि एक एकांकी है और इस एकांकी यानी कि इस चैप्टर के जो राइटर है वो है वंशीधर श्रीवास्तव। अब मैं आप लोगों को पूरी कहानी एकदम डिटेल से समझाती हूँ। देखिए हुआ ये था ना कि सम्राट अशोक जो थे, याद रखिएगा ये मगध के सम्राट थे, मगध के सम्राट थे सम्राट अशोक, और ये चाहते थे भारत को अखंड भारत देखना, यानी कि उस वक्त भारत जो है ना अलग-अलग खंडों में टूटा हुआ था, अलग-अलग राज्यों में टूटा हुआ था। और अशोक के जो गुरुजी थे चाणक्य, उनकी भी इच्छा थी कि भारत को अखंड भारत बनाया जाए। तो आप यूँ कह सकते हैं अपनी गुरुजी की बात मानते हुए सम्राट अशोक जो है ना भारत को अखंड भारत बनाना चाहते थे। और एक दिन सम्राट अशोक खुद ही घोषणा कर दिए कि मैं भारत को अखंड भारत देखना चाहता हूँ और इसीलिए जितने भी राज्य हैं वो हमारे अंडर में आकर काम करें, यानी कि हमारे अधीन आ जाए, हमारे अधीन आकर, यानी कि हमारे अंडर में आकर काम करें। ठीक है, तो जैसे ही अशोक जो ये घोषणा किए तो बहुत ही शक्तिशाली ये आप यूँ कह सकते हैं सम्राट थे सम्राट अशोक। किसी भी युद्ध में ये हार नहीं माने थे और इन्होंने घोषणा कर दी थी कि जितने भी राज्य हैं, जितने भी राज्य के राजा हैं वो हमारे अधीन आ जाए, यानी कि हमारे अंडर में आकर काम करें। तो लगभग जितने भी राज्य के राजा थे ना वो अशोक की अधीनता स्वीकार कर लिए थे, यानी कि अशोक के अंडर में आकर काम करने लगे थे, मतलब इनके अंडर आ गए थे डर के वजह से। बहुत ही शक्तिशाली योद्धा थे, ठीक है, इसी वजह से तो लगभग जितने भी राज्य थे, लगभग जितने राज्य के राजा वो सम्राट अशोक की अधीनता स्वीकार कर लिए थे, मतलब कि सम्राट अशोक के अंडर में आकर काम करने लगे थे। लेकिन यहाँ पर एक राज्य की बात की गई है, कलिंग। कलिंग राज्य एक ऐसा था जो कि अधीनता स्वीकार नहीं किया था। कलिंग राज्य के राजा जो है ना, वो चाहते थे कि मैं अशोक के अंडर में आकर काम ना करूँ, कलिंग एक अलग राज्य बने जहाँ पर खुद आ, मतलब निर्णय स्वयं स्वयं लिया जा सके, ठीक है ना। तो कलिंग राज्य के राजा जो थे वो अशोक की अधीनता को अस्वीकार कर दिए, यानी कि उनके अंडर में आकर काम नहीं करना चाहते थे। तो अशोक तो बोल ही दिए थे कि जो हमारी अधीनता स्वीकार नहीं करेगा, जो हमारे अंडर में आकर काम नहीं करेगा, वो मुझसे युद्ध करेगा। तो हुआ ये कि कलिंग के राजा और मगध के सम्राट जो थे अशोक, इनके बीच युद्ध होने लगा। मैं वर्सेस लिख दी हूँ, मगध वर्सेस कलिंग, ठीक है। तो मगध के सम्राट अशोक और कलिंग के राजा जो है ना, इनके बीच युद्ध होने लगा। लगभग चार सालों तक, चार सालों तक ये युद्ध चलता रहा, ठीक है। चार सालों के बाद जो है ना, सम्राट अशोक जो जहाँ पर युद्ध का मैदान होता है वहाँ पर कैंप भी लगा होता है ना, कैंप जहाँ अगर मान लीजिए किसी सैनिक को चोट लग गई तो उसको लाकर उसी कैंप में इलाज किया जाता है। तो उसी तरह का बना हुआ था और सम्राट अशोक उसी में टहल रहे थे। और ये बात सोच रहे थे सम्राट अशोक कि इतने सालों से कलिंग और मगध के बीच युद्ध होते चला आ रहा है, लेकिन अभी तक कोई निर्णय नहीं निकला, अभी तक कोई पराजित नहीं हुआ। ये सोच ही रहे थे और टहल ही रहे थे, तभी सम्राट अशोक का द्वारपाल आया और बोला कि संवाददाता आपसे मिलना चाहता है। संवाददाता आप लोग जानते होंगे जो न्यूज़ खबर वगैरह लेकर आता है, संवाददाता आप लोग न्यूज़ चैनल में भी सुने होंगे, यहाँ के संवाददाता ये कुमार, यहाँ के संवाददाता ये कुमार, ये लाइव दिखा रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोग सुने होंगे संवाददाता किसे कहते हैं। तो वही बात यहाँ पर भी है। सम्राट अशोक बोले ठीक है, संवाददाता को अंदर भेजा जाए। द्वारपाल जाकर संवाददाता को अंदर भेज दिया। संवाददाता आया और बोला सम्राट अशोक की जय हो, महाराज एक शुभ समाचार है, गुप्तचर से पता चला है कि कलिंग के जो राजा हैं वो युद्ध में मारे गए। अब ये सूचना सुनकर क्या आप लोगों को लगता है कि सम्राट अशोक को खुशी नहीं हुई होगी? बेशक ये बहुत ज़्यादा खुश हुए थे, इनको बहुत ज़्यादा प्रसन्नता हुई, बहुत ज़्यादा ये प्रसन्न थे, बहुत ज़्यादा खुश, मतलब अब ये सोच ही रहे थे कि चार साल से युद्ध होते चला रहा है, अभी तक कोई निर्णय नहीं निकला, और तभी इनकी संवाददाता जो है ना आकर इन्हें सब कुछ बता दिया कि हाँ कलिंग के राजा मारे गए। तो आप लोग समझ सकते हैं कि बहुत ज़्यादा खुश थे और इतना ज़्यादा प्रसन्न थे कि प्रसन्नतापूर्वक संवाददाता से बोले कि क्या कलिंग के राजा मारे गए, इसका मतलब मगध की विजय हुई, यानी कि मगध की जीत हुई। अब कलिंग हम लोग जीत चुके हैं, यानी कि हम लोग कलिंग जीत लिए। बहुत ज़्यादा खुश होकर ये संवाददाता से बोल रहे थे और संवाददाता बेचारा चुपचाप मुंह बनाया हुआ था। सम्राट अशोक बोले कि तुम चुप क्यों हो? तो संवाददाता बोला कि महाराज ये तो ठीक है कि कलिंग के राजा मारे गए और हमारी विजय हुई है, जीत हुई है, लेकिन अभी भी कलिंग का जो दुर्ग है ना, फाटक, दरवाज़ा, वो अभी भी बंद है, खुला नहीं है। तो अशोक बोले, खुला नहीं है तो खुल जाएगा, मैं जाकर अभी सेनापति से कह दो कि कल सैनिकों का संचालन मैं खुद करूंगा और जाकर हम लोग कल कलिंग का जो दुर्ग है ना वो खोलेंगे और उस पर हम लोग अपना परचम लहराएंगे, यानी कि अपना झंडा लहराएंगे। अब अगले ही दिन प्रातःकाल के समय सम्राट अशोक अपनी पूरी सेना को लिए हुए कहाँ पहुँच गए थे? कलिंग पहुँच गए थे। कलिंग का जो दुर्ग था वो बंद था और उससे कुछ दूरी पर जो है ना सम्राट अशोक खड़े थे और उनकी पूरी सेना वहाँ पर थी, पूरे सैनिक चारों तरफ से खड़े वहीं, मतलब सम्राट अशोक बीच में थे और जितने भी उनके सैनिक थे चारों तरफ खड़े थे हथियार लिए हुए। और सम्राट अशोक अपने सैनिकों से बोले कि मेरे वीर सैनिकों, जो तुम्हें सामने कलिंग का दुर्ग दिखाई दे रहा है वो अभी भी बंद है, यानी कि फाटक अभी भी बंद है। मेरे वीर सैनिकों, अभी तक चार सालों से युद्ध होते चला आ रहा है, लेकिन फिर भी हम लोग कलिंग को जीत नहीं पाए हैं। कलिंग के राजा मारे गए, सेनापति हमारी कैद में है, फिर भी इस कलिंग के दुर्ग पर हमारा जो झंडा है, हमारा पताका नहीं फहर रहा है। आओ आज हम अपनी मातृभूमि की शपथ लेकर ये प्रण करें कि या तो कलिंग के दुर्ग पर हम अधिकार कर लेंगे, अन्यथा सदा के लिए मृत्यु की गोद में सो जाएंगे। ये बात सुनकर आप लोग जानते हैं ना सैनिकों, सैनिक क्या करते हैं, मगध की जय हो, सम्राट अशोक की जय हो, मतलब मोटिवेशन जग जाता है सैनिकों के अंदर। और राजा मतलब एक सम्राट का, सम्राट के अंदर ये सबसे बड़ा गुण होना चाहिए कि वो अपने सैनिकों को मोटिवेट कर सके। तो सम्राट अशोक जो है ना वो अपने सैनिकों को मोटिवेट कर रहे थे, आप यूँ कह सकते हैं प्रशिक्षित कर रहे थे और बोल रहे थे कि या तो हम कलिंग के दुर्ग पर अधिकार कर लेंगे, नहीं तो हमेशा सदा के लिए मृत्यु की गोद में सो जाएंगे। इससे काफ़ी इनके जितने भी सैनिक थे मोटिवेट हो गए, बोलने लगे एकदम चिल्ला चिल्ला कर, मगध की जय हो, सम्राट अशोक की जय हो। ही क्या होता है, कलिंग का जो दुर्ग है फाटक वो खुल जाता है और जितने भी सैनिक थे सम्राट अशोक के वो चौंक कर यानी कि आश्चर्यचकित होकर देखने लगते हैं और तलवार खींची की खींची ही रह जाती है। मतलब ये नारा लगाते हैं ना कि सम्राट अशोक की जय हो, मगध की जय हो, तलवार खींच कर, तो तलवार खींची की खींची ही रह जाती है और कलिंग का दरवाज़ा खुलता है और उसमें से स्त्रियों की सेना बाहर निकलती है। और उन स्त्रियों की सेना में जो बीच में स्त्री रहती है ना वो वेश, पुरुष का वेश धारण किए रहती है, यानी कि पुरुष का कपड़ा वगैरह, जिस तरह युद्ध करने के समय युद्ध का कपड़ा जो होता है ना वो पहना जाता है, उस तरह मतलब पुरुष का वेश धारण किए हुए हाथ में हथियार लिए हुए आगे निकलती है। और वो स्त्री कोई और नहीं, कलिंग के राजा की पुत्री यानी कि कलिंग की राजकुमारी पद्मा रहती है, ठीक है। और पद्मा जो है ना स्त्रियों, मतलब वो तो खुद स्त्री थी, लेकिन पुरुष का वेश धारण किए, मतलब युद्ध का कपड़ा पहने हुए, हाथ में हथियार लिए आगे सबसे आगे यही रहती हैं। और बाकी उस महल की जितनी भी स्त्रियां रहती हैं ना, जितनी भी वीरांगनाएं, वो सभी पीछे पीछे, वो भी इस पुरुष का वेश धारण किए हुए एकदम स्त्रियों की सेना बाहर निकलती है। और तब राजकुमारी पद्मा कहती है स्त्रियों की सेना से कि बहनों, तुम वीर कन्या, तुम वीर भागिनी, तुम वीर पत्नी हो। जिस सेना ने तुम्हारे भाई, पिता, पति, पुत्र की हत्या की है वो तुम्हारे सामने खड़ी है। आज तुम्हें इससे लोहा लेना है, मुझे और कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। तुम यह प्रण करो कि इस जननी जन्मभूमि को किसी और के अधीन होते देखने से पहले हम सदा के लिए अपनी आंखें बंद कर लेंगे, लेकिन जब तक जीवित रहेंगे हम इस जन्मभूमि को किसी और के अधीन होते नहीं देख सकते हैं। ये बात सुनकर स्त्रियों में एक नई लहर दौड़ पड़ी। स्त्री की जितनी भी सेना थी उनके अंदर जोश और जुनून भर गया। अब ये सारी जो है ना घटना कौन देख रहे थे? सम्राट अशोक। एकदम ये शौक दे, आश्चर्यचकित हो गए थे। और सम्राट अशोक बोले, ये कौन है जो साक्षात कलिंग के दुर्ग की रक्षा करने के लिए युद्ध भूमि में उतर आया है? और इसकी बात की जितनी भी स्त्री, जितनी भी सेना है वो भी स्त्रियां ही हैं। क्या अब मुझे विजय प्राप्त करने के लिए स्त्रियों का वध करना पड़ेगा? क्या अब मुझे स्त्रियों से लड़ना पड़ेगा? मुझे स्त्रियों से युद्ध करना पड़ेगा? नहीं, मैं स्त्रियों से नहीं युद्ध कर सकता, मैं ऐसा पाप नहीं कर सकता, मैं स्त्रियों से युद्ध नहीं करूंगा। और जाकर सम्राट अशोक जो राजकुमारी पद्मा थी ना उनके सामने खड़े हो गए और बोले, कौन है देवी आप? तो राजकुमारी पद्मा बोली कि मैं इस राज्य के राजा की पुत्री राजकुमारी पद्मा हूँ और मैं हत्यारे अशोक की सेना से लड़ने के लिए आई हूँ। जब तक मैं हूँ, मेरी ये वीरांगनाएं हैं, तब तक कलिंग के महल में कोई भी पैर नहीं रख सकता है। कहाँ है मेरे पिता का हत्यारा, कहाँ है? मैं आज उससे युद्ध करना चाहती हूँ। कहाँ है मेरे पिता का हत्यारा? और चारों तरफ देखने लगती है और इनको खुद पता नहीं रहता है जिससे बात कर रही है वही है हत्यारा, यानी कि वही है सम्राट अशोक, ठीक है। तो बोल मतलब पूछती है राजकुमारी पद्मा, कहाँ है मेरे पिता का हत्यारा अशोक? मैं उससे लड़ना चाहती हूँ। सम्राट अशोक तो सामने ही खड़े रहते हैं, वो बोलते हैं कि मैं ही हूँ सम्राट अशोक और मैं ही हूँ आप सभी लोगों का दोषी, लेकिन मैं आपसे युद्ध नहीं करूँगा। तो राजकुमारी पद्मा बोली कि क्यों महाराज? तो सम्राट अशोक बोले क्योंकि मेरा शास्त्र आज्ञा नहीं देता है कि स्त्रियों पर हाथ उठाया जाए, इसीलिए मैं आपसे युद्ध नहीं करूंगा, मैं स्त्रियों पर हाथ नहीं उठाऊंगा। ये बात सुनकर राजकुमारी पद्मा एकदम गुस्से में आकर सम्राट अशोक से कहती हैं कि और क्या आपका ये शास्त्र आज्ञा देता है कि आप निरपराधियों और निहत्थों की हत्या कर दें? क्या आपका ये शास्त्र आज्ञा देता है कि आप हजारों लाखों माताओं की गोद को सूनी कर दें? क्या आपका ये शास्त्र आज्ञा देता है कि आप हजारों लाखों पत्नियों की मांग के सिंदूर को पोंछ दें? अगर आपका ये शास्त्र आज्ञा देता है तो फूंक दीजिए ऐसे शास्त्र को। और वैसे भी मैं यहाँ पर आपसे शास्त्र सीखने नहीं बल्कि शस्त्रों से युद्ध करने आई हूँ। आप हमसे युद्ध कीजिए महाराज, मैं अपने पिता की बदला आपसे लेना चाहती हूँ, आप हमसे युद्ध कीजिए। ये बात सुनकर सम्राट अशोक का सिर झुक जाता है। राजकुमारी पद्मा कहती हैं, सिर क्यों झुका लिए महाराज, उठिए और हमसे युद्ध कीजिए, मैं सिर्फ युद्ध चाहती हूँ, भीषण युद्ध, आप हमसे युद्ध कीजिए, आपको मुझसे युद्ध करना ही होगा। सम्राट अशोक कहते हैं, बहुत हो गया राजकुमारी, मैं आपसे युद्ध नहीं करूंगा। सम्राट अशोक अपने हाथ से तलवार को फेंक देते हैं, हथियार को फेंक देते हैं और अपने सैनिकों को भी कहते हैं कि तुम अपनी तलवार फेंक दो, अपने हथियार फेंक दो, मैं आज से युद्ध नहीं करूंगा। और सिर्फ ये युद्ध क्या, अब आज से मैं अपने जीवन में कभी भी अपने हाथ में शस्त्र लूंगा ही नहीं, हथियार उठाऊंगा ही नहीं, और आज से मैं कभी भी अपने जीवन में युद्ध नहीं करूंगा। राजकुमारी पद्मा कहती है, मैं आपके इस भुलावे में नहीं आ सकती महाराज, उठिए, आप हमसे युद्ध कीजिए, मुझे अपने पिता का बदला लेना है। सम्राट अशोक जाकर राजकुमारी के सामने गिर जाते हैं और सर झुका लेते हैं और कहते हैं, तो लीजिए बदला, मैं आपका अपराधी हूँ, आप सभी का अपराधी हूँ, मेरा सर काट लीजिए, अपना बदला ले लीजिए, लेकिन मैं युद्ध नहीं करूँगा, स्त्रियों पर हाथ नहीं उठाऊंगा। अब ये बात सुनकर राजकुमारी पद्मा का क्रोध शांत होता है और वो कहती है, ठीक है तो महाराज, मैं भी निहत्थों पर वार नहीं करती, जाइए मैं आपको छोड़ देती हूँ। और इस तरह राजकुमारी पद्मा जो है ना अपनी स्त्रियों की सेना को लेकर वापस महल के अंदर चली जाती हैं और फिर कलिंग का दुर्ग जो है ना बंद हो जाता है, फाटक बंद हो जाता है। और उसी वक्त से सम्राट अशोक ये प्रण ले लेते हैं कि आज से वो युद्ध नहीं करेंगे, मतलब कि सम्राट अशोक शस्त्र का त्याग कर देते हैं, हथियार का त्याग कर देते हैं। उसी वक्त से सम्राट अशोक जो है ना युद्ध करना छोड़ देते हैं, ठीक है, और बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं। पीला वस्त्र पहने सम्राट अशोक वचन लेते हैं कि आज से अहिंसा ही मेरा धर्म होगा, मैं सबसे प्रेम करूंगा और मेरी करुणा का सदाव्रत सबको मिलेगा। मैं जब तक जीवित रहूंगा मैं अपनी प्रजा की भलाई करूंगा, मैं हमेशा लोगों की मदद करूंगा और अहिंसा ही मेरा धर्म होगा। यहाँ तक कि मैं सभी धर्मों को समान दृष्टि से देखूंगा। और इस तरह सम्राट अशोक बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं और बौद्ध भिक्षु जो भी बोलते हैं ना कहने के लिए, वो सम्राट अशोक कहते हैं, वचन लेते हैं। और उसके बाद से आप लोग जानते हैं बौद्ध भिक्षु मतलब बौद्ध धर्म के लोग अक्सर बोला करते हैं कि बुद्धम शरणम गच्छामि, धर्मम शरणम गच्छामि और संघम शरणम गच्छामि। तो वही बात जो है ना बुलवाते हैं बौद्ध भिक्षु अशोक से। अशोक भी बोलते हैं कि बुद्धम शरणम गच्छामि, धर्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। ठीक है, तो इस तरह बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं और अशोक शस्त्र का त्याग कर देते हैं। तो यहाँ पर हो जाता है चैप्टर नंबर नाइन पूर्ण रूप से कंप्लीट। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा पूरी कहानी, पूरा चैप्टर। अब आगे बढ़ते हैं दसवां, जो कि लास्ट चैप्टर है, इसको फटाफट समझ लेते हैं। दसवें चैप्टर का नाम है irshya tu na gayi mere man se। ईर्ष्या का मतलब आप लोग समझते हैं, ईर्ष्या का मतलब होता है जलन, ईर्ष्या हो जाना, जलन मतलब डायरेक्ट जलन ही नहीं कह सकते हैं। ईर्ष्या का मतलब होता है किसी की उन्नति को देखकर अंदर दाह आ जाना और फिर चिंता आ जाना कि वो क्यों इतना तरक्की कर रहा है, और उसके बाद से खुद को बर्बाद कर लेना और फिर ये सोचना कि अब हम जो इंसान तरक्की कर रहा है उसको कैसे बर्बाद करें। ठीक है, मतलब जलन आ जाना, दाह आ जाना दूसरों की संपत्ति, दूसरों की उन्नति और दूसरों की सफलता देखकर, उसी को कहते हैं ईर्ष्या। तू ना गई मेरे मन से, यानी कि कभी भी ईर्ष्या किसी के मन से नहीं जाती है, हर किसी के अंदर ईर्ष्या, हर किसी के अंदर ईर्ष्या होती है। इसीलिए बोला गया यहाँ पर क्या, irshya tu na gayi mere man se। जिस व्यक्ति के अंदर ईर्ष्या आ जाती है वो व्यक्ति के मन में ईर्ष्या जो है ना धीरे धीरे अपना घर बना लेती है और इस तरह उस व्यक्ति का धीरे धीरे चरित्र जो है ना बहुत ही भयानक हो जाता है, डरावना हो जाता है, यहाँ तक कि वो व्यक्ति मर्डर करने के लिए भी तैयार हो जाता है। इसीलिए हर इंसान को होना चाहिए कि उसके अंदर ईर्ष्या ना आए, ऐसा प्रयास करते रहना चाहिए। और ईर्ष्या हमेशा पॉजिटिव वे में करना चाहिए। कुछ कुछ होते हैं जो कि निगेटिव वे में करते हैं। और ईर्ष्या का मतलब ये नहीं कि ईर्ष्या गलत भी नहीं है, ईर्ष्या बहुत ही ज़्यादा गलत नहीं है, ईर्ष्या करना ठीक है, लेकिन वो प्रतिस्पर्धा के भाव से किया जाए तो ठीक है, लेकिन जलनशीलता के भाव से किया जाए, बदला लेने के भाव से किया जाए तो वो ईर्ष्या भयंकर रूप ले लेती है और इंसान का चरित्र ही भयंकर कर देती है। ठीक है, तो वही बोला गया है irshya tu na gayi mere man se। इसमें ईर्ष्या के बारे में बताया गया है, ईर्ष्या के ऊपर निबंध लिखा गया है। लिखने वाले कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है, क्वेश्चन पूछेगा ऑब्जेक्टिव में तो बता दीजिएगा। वैसे इस चैप्टर की शुरुआत किस तरह से हो रही है, इस चैप्टर की जो राइटर है ना रामधारी सिंह दिनकर, वो बता रहे हैं कि हमारे बगल में एक वकील साहब रहते हैं जिनके पास धन दौलत की कोई कमी नहीं है, उनकी बीवी तो मृदुभाषिणी है, यानी कि बहुत ही मीठी मीठी बातें करती हैं, सुसम्मन सुसंपन्न परिवार है, यानी कि बाल बच्चे भी हैं, उनकी बीवी बहुत ही अच्छे तरीके से रहती हैं, सब कुछ मतलब सुखद जीवन के लिए जो चीज़ चाहिए वकील साहब के पास सब कुछ है। लेकिन वकील साहब फिर भी दुखी हैं। क्यों दुखी है भाई? तो वकील साहब इसलिए दुखी है क्योंकि उनके बगल में एक बीमा एजेंट रहता है। बीमा एजेंट मतलब समझते हैं एल आई सी का एजेंट जो कि लोगों का बीमा करवाता है। तो उस वकील साहब के घर के बगल में बीमा एजेंट रहता है जिसके पास गाड़ी वगैरह है, मोटर वगैरह है, धन दौलत मतलब उसके पास भी पैसे हैं।
लेकिन वकील साहब अपने पैसों से सुखी होने के बजाय दूसरों की उन्नति, यानी कि उस बीमा एजेंट जो है ना, उसकी सुख सुविधा को देखकर, उसकी उन्नति, उसकी सफलता को देखकर बहुत ही चिंता में है। और ध्यान में रखिएगा, ईर्ष्या की शुरुआत, ईर्ष्या का जन्म ही चिंता से होती है और कहा जाता है कि चिंता चिता के समान होती है। ठीक है, तो वकील साहब खुश नहीं हैं। क्यों खुश नहीं हैं? क्योंकि वो चाहते हैं कि बीमा एजेंट के पास जो भी है, मोटर गाड़ी, धन दौलत, पैसे वगैरह, उसका मंथली इनकम, सब कुछ काश मेरे पास होता, ये सोच रहे हैं वकील साहब। लेकिन उनके पास जो भगवान ने दिया है, जो ईश्वर ने दिया है, जो खुदा ने दिया है, उनको जो धन दौलत, इतना अच्छा उनका परिवार है, हर महीने उनका भी इनकम आता है, मंथली इनकम, लेकिन वो अपने सुख सुविधाओं से खुश नहीं है। दूसरों की सुख सुविधा और सफलता को देखकर वो क्या हो रहे हैं, चिंतित हो रहे हैं और दुख में हैं। और यही चिंता से ही चिता की शुरुआत, चिंता से ही ईर्ष्या की शुरुआत होती है। और कहा जाता है चिंता क्या है, चिता के समान है। तो कभी भी दूसरों की सुख सुविधा से मतलब दुख ही नहीं होना चाहिए, चिंतित नहीं होना चाहिए, क्योंकि दूसरा अपना कर्म कर रहा है, अपने कर्म से, अपने कर्म के हिसाब से सफल हो रहा है, ठीक है। और आप उसके सफलता को देखकर आप खुद चिंतित हो रहे हैं और खुद बर्बाद हो रहे हैं, इसका मतलब ईर्ष्या की शुरुआत हो चुकी है। तो जय मतलब जितना जल्द हो सके ईर्ष्या को ख़त्म कीजिए अपने अंदर से। कभी भी कभी भी अपने अंदर ईर्ष्या को आने मतलब जगह, थोड़ा सा भी जगह बनाने मत दीजिएगा। बहुत ही खतरनाक चीज़ होती है ईर्ष्या। और ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम है निंदा। निंदा यानी कि बुराई करना। देखिए ईर्ष्या में होता क्या है, सबसे पहले तो दूसरों की उन्नति देखकर, दूसरों की सफलता देखकर व्यक्ति चिंता में आ जाता है, ठीक है। यहीं से ईर्ष्या की शुरुआत होती है। अब चिंता में रहेगा कि वो इतना सफल क्यों हो रहा है, वो इतना उन्नति क्यों कर रहा है, उसके पास ये, उसके पास ये ये सब है, काश वो सब कुछ मेरे पास होता। इसी चिंता में डूबा रहेगा और वो अपना खुद का काम नहीं करेगा, ठीक है। यानी कि पहले वो खुद बर्बाद होगा चिंता में रहकर। जब खुद पूर्ण रूप से बर्बाद हो जाएगा तो अब ये सोचेगा कि जो व्यक्ति सफल हो रहा है, जिसकी उन्नति हो रही है, अब उसको कैसे बर्बाद करें। और उसको बर्बाद करने के लिए सबसे पहले उसको समाज में गिराने की कोशिश करता है। अब समाज के लोगों के पास जा जाकर जा जाकर बुराई करता है, यानी कि निंदा करता है। ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम क्या है? निंदा। तो याद रखिएगा, ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम निंदा है और निंदा का मतलब क्या? बुराई करना। तो अब उस व्यक्ति की समाज में बुराई करना स्टार्ट कर देता है। अब क्योंकि उस पूर्ण रूप से बर्बाद हो गया, उसके पास कोई काम है नहीं, तो अब वो क्या करेगा? निंदा करेगा, समाज के जितने भी लोग हैं उनसे बुराई करेगा, फुसुर फुसुर होता है ना बात करना, बात करेगा कि ये इस तरह उस तरह, ठीक है। और बुराई कर करके कर करके कान भर भर के समाज के लोगों को जो है ना उसके प्रति जो व्यक्ति सफल हो रहा है ना, मतलब उसके प्रति नफरत पैदा करेगा।
ठीक है, तो ये ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम क्या है? निंदा। यानी कि निंदा कर करके समाज के लोगों को खिलाफ कर देगा उस व्यक्ति के प्रति, लेकिन उस व्यक्ति के ऊपर क्या फ़र्क पड़ने वाला है? वो तो अपने व्यवहार, अपने सुकर्म के वजह से सफल हो रहा है ना, उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। और आज तक ऐसा हुआ भी नहीं है कि किसी की बुराई करके आप किसी का चरित्र भंग कर दो, या फिर किसी मतलब कोई व्यक्ति सफल हो रहा है, सफल हो गया है, या फिर कोई व्यक्ति उन्नति कर रहा है तो उसकी बुराई करके उसका टांग खींच दो। ऐसा आज तक ना हुआ है और ना ही होगा कि आप बुराई करके किसी को नीचे गिरा दें, ऐसा कभी नहीं हुआ है और ना ही होगा, याद रखिएगा। हाँ, ये हो सकता है कि जो व्यक्ति सफल हो रहा है ना, उसके अंदर खुद अहंकार आ गया, वो सफल हो रहा है तो वो अपने आप को मतलब सबसे बड़ा समझने लगा, तो इस वजह से वो खुद अपने आप ही नीचे गिर जाएगा, उसको किसी की मतलब किसी को गिराने की ज़रूरत ही नहीं है। या फिर ये हो सकता है कि जिस गुण की वजह से वो सफल हो रहा था उसके वो उसके अंदर से वो गुण ही ख़त्म हो जाए, तब वो खुद से नीचे गिर जाएगा। लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि निंदा करके समाज के लोगों में बुरा-, बुराई करके किसी व्यक्ति को नीचे गिरा दो अगर वो सफल हो रहा है, तो ऐसा नहीं हुआ है और ना ही होगा, ये याद रखना ज़रूरी है, ठीक है। और कभी भी अहंकार भी नहीं करना चाहिए, व्यक्ति कितना भी बड़ा पोस्ट पर चला जाए, अहंकार तो ज़ीरो परसेंट भी नहीं होना चाहिए अपने अंदर, ठीक है ना। तो ये याद रखना ज़रूरी हो सकेगा। मतलब ये इस चैप्टर में जो भी बातें बताई गई है ना, बहुत ही बेहतरीन बातें बताई गई है, मतलब ज़िंदगी की सीख दी गई है जो कि आपके काम आ सकती है और आ, आएगी भी, याद रखिएगा। ये बातें आप लोगों को ज़रूर काम आएगी। ईर्ष्या कभी भी नहीं करना चाहिए। हाँ, अब देखिए ईर्ष्या करने का तरीका इस चैप्टर में भी बताया गया है कि ईर्ष्या हमारे लिए लाभदायक भी है। कैसे? ईर्ष्या अगर प्रतिस्पर्धा यानी कि कंपटीशन के भाव से किया जाए कि अरे वो इतना तरक्की कर रहा है, इतना सफल हो रहा है मेहनत करके, तो हम भी मेहनत करते हैं, ये होता है कंपटीशन। अब खुद भी आप भी मेहनत कीजिए, लेकिन ध्यान रहे आपके वजह से या फिर आपके व्यवहार की वजह से उस व्यक्ति को किसी भी तरह की हानि नहीं पहुंचना चाहिए। तो इसको कहते हैं सकारात्मक ईर्ष्या, और इस तरह की ईर्ष्या से व्यक्ति सफल हो जाता है, सक्सेस हो जाता है। तो इस तरह से अगर आप कंपटीशन की भावना से ईर्ष्या करेंगे तो आप सक्सेस हो जाएंगे, खुद आप लोगों के बुक में लिखा है। लेकिन अगर आप ईर्ष्या जलन की भावना से, जलनशीलता की और बदले की भावना से कर रहे हैं, तो फिर आप लोगों का चरित्र ही भयंकर हो जाएगा। अगर आप ईर्ष्या जलनशीलता की भाव से करेंगे तो फिर आपके अंदर अहंकार आएगा, चिंता आएगी, फिर चिंता से आप लोग खुद को बर्बाद करेंगे। उसके बाद से सोचेंगे कि उस व्यक्ति को कैसे बर्बाद करें, यानी कि आप यहाँ तक कि इस तरह की योजना बना लें, बनाने लगेंगे कि किस तरह उस व्यक्ति को हानि पहुँचाए, किस तरह उसको चोट पहुँचाए, इस तरह की भावना आने लगती है। तो कभी भी आप सकारात्मक ईर्ष्या करें। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पर कुछ मैं पॉइंट लिख दी हूँ, याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर के अनुसार बताया गया है कि लोग हमसे क्यों ईर्ष्या करने लगते हैं और किस तरह के लोग ईर्ष्या करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर ईर्ष्या ईश्वर चंद्र विद्यासागर के अनुसार तुम्हारी निंदा वही करेगा जिसकी तुमने कभी भलाई की हो, जिसकी आपने कभी भलाई की हो जो व्यक्ति आपके बारे में कुछ का जानता हो ना, वही आपकी बुराई करेगा। अगर वो आपके बारे में कुछ जानता ही नहीं है तो आपकी बुराई कैसे करेगा? तो इसीलिए यहाँ पर ईश्वर चंद्र विद्यासागर का कहना क्या है कि तुम्हारी निंदा वही करेगा जिसकी तुमने कभी भलाई की हो, और इस तरह के लोगों को इसी तरह छोड़ देना चाहिए। काम ही है, वो निंदा करेंगे, बुराई करेंगे, आपको उस पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है? आप अपना कर्म कीजिए। और कहा भी गया है कि कर्म करो, फल अपने आप ही मिल जाता है, फल की चिंता ना करो। तो आप लोग कर्म करें, फल मिल जाएगा। और जो कर्म कर रहा है निंदा करने की, बुराई करने की, उसको अपना फल मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो वही बात है। अब देखिए नित्य नित्य भी इस दौर से होकर गुजरे थे, मतलब कि इस तरह की भावनाओं से होकर गुजरे थे, इनसे भी कोई ईर्ष्या किया था और किस तरह मतलब इन्होंने इस ईर्ष्या की जाल से निकले थे, मतलब ये हर एक चीज़ बताए हैं। तो देखिए, आदमी में जो गुण महान समझे जाते हैं उन्हीं के चलते लोग उससे जलते हैं। देखिए नित्य का क्या कहना था, ये भी एक महान विद्यान विद्वान थे और इन्होंने कहा था कि आदमी में जो गुण महान होता है ना, जिस गुण के वजह से आदमी सक्सेस होता है, सफल होता है, उन्हीं गुण के चलते लोग उससे ईर्ष्या यानी कि जलन करते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए अब क्या बताया गया यहाँ पर, ईर्ष्यालु व्यक्ति से बचने का उपाय बताया गया है। निश्चय ही बताए हैं कि बाजार की मक्खियों को छोड़कर एकांत की ओर भागो। एकांत में लिख दी हूँ, एकांत की ओर भागो। ठीक है, यहाँ पर क्या रहेगा, एकांत रहेगा। निश्चय का क्या कहना था कि ये जो ईर्ष्यालु व्यक्ति होते हैं ना, ये बाजार की मक्खियों की तरह हैं, तो इसीलिए बाजार की मक्खियों को छोड़कर एकांत की ओर भागो, यानी कि ईर्ष्यालु व्यक्ति से बचो, ये बाजार की मक्खियाँ हैं, तो इसीलिए इनसे बचो और एकांत की ओर भागो। इतना तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ईर्ष्यालु व्यक्ति से कैसे बचें, उससे जितना ज़्यादा हो सके दूरी बनाकर रखें। अब हम लोग को समझना ये है कि हमारे अंदर खुद खुद ईर्ष्या ना आ जाए, इससे हम लोग कैसे बचें, यानी कि खुद ईर्ष्यालु व्यक्ति बनने से कैसे हम लोग रोक सकते हैं, किस तरह क्या करें कि हमारे अंदर खुद ईर्ष्या ना आए, ईर्ष्या जगह ना बनाए। तो इसके लिए क्या करना होगा, ईर्ष्या से बचने का भी उपाय बताया गया है। ईर्ष्या से बचने का उपाय है मानसिक अनुशासन, यानी कि आप अपने मान, जो आपका जो मस्तिष्क है, अपने अपने मन को और अपने मस्तिष्क को अनुशासन में रखिए और हमेशा योग वगैरह, एक्सरसाइज वगैरह करते रहिए। और जब भी, भी इस तरह की ईर्ष्या की भावना होना तो पॉजिटिव वे में कीजिए, यानी कि सकारात्मक ईर्ष्या कीजिए। कभी भी जलन जलनशीलता या फिर बदले की भाव से ईर्ष्या ना कीजिए, कंपटीशन की भाव से कीजिए कि अगर वो मेहनत कर रहा है तो हम भी मेहनत करेंगे, हम भी अपने सक्सेस को अचीव करेंगे। इस तरह से मतलब आपके व्यवहार की वजह से किसी दूसरे व्यक्ति को हानि ना पहुंचे, चोट ना पहुंचे, इस तरह की ईर्ष्या कीजिए कंपटीशन की भावना से। और इस तरह आप अगर ये उपाय करते हैं, मानसिक अनुशासन रखते हैं और पॉजिटिव वे में ईर्ष्या करते हैं, देन आप सफ-, सफल भी हो जाएंगे और आपको ईर्ष्या से किसी भी तरह की हानि भी नहीं पहुँचेगी। तो ये है ईर्ष्या से बचने का उपाय। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। और यहाँ पर फाइनली कंप्लीट हो जाता है आप लोगों का पूर्ण रूप से। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आई होप आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आया होगा, पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया दस चैप्टर तक। और अगर आप लोग को समझ में आया है तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है तो कमेंट में लिखें और बताएं कि हाँ हमें समझ में आया है। और वीडियो को शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें और लाइक ज़रूर करें। अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करें, शेयर करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। प्लस अगर आप लोग चैनल पर नए नए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।